दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको जीका वायरस के बारे में बताने वाला हूं, जैसे कि जीका वायरस क्या है, ये कैसे फैलता है, इसके लक्षण क्या हैं, इससे कैसे बचाव किया जा सकता है और जीका जान के लिए कितना खतरनाक है। देश में पहले से ही घातक कोरोना का प्रकोप जारी है और अब खबर आ रही है कि एक और खतरनाक वायरस जीका ने केरल के बाद उत्तर प्रदेश के कानपुर में दस्तक दे दी है। कोरोना के बाद जीका के आहट से लोगों में घबराहट होना लाजमी है। जीका वायरस एक मच्छर से फैलने वाला संक्रमण है जो पहली बार उन्नीस सौ सैंतालीस में युगांडा में बंदरों में पाया गया था, जबकि उन्नीस सौ बावन में युगांडा और तंजानिया में इसके इंसानों में फैलने की पुष्टि हुई थी। जीका वायरस का रोग एशिया, अफ्रीका और अमेरिका तक में फैला हुआ है। जीका मुख्य रूप से एक संक्रमित मच्छर एडीज के काटने से होता है। यह मच्छर दिन में काटता है। इसके अलावा जीका के फैलने की और भी कुछ वजहें हो सकती हैं, जैसे कि किसी महिला से गर्भावस्था के दौरान या जन्म के समय शिशु को जीका का संक्रमण हो सकता है। जीका से संक्रमित व्यक्ति के साथ संभोग के दौरान भी इसका संक्रमण हो सकता है। एक बार जीका से संक्रमित हो जाने पर संभव है कि उस व्यक्ति को भविष्य में यह इन्फेक्शन नहीं हो। जीका के लक्षण डेंगू की तरह ही होते हैं और आमतौर पर हल्के होते हैं। बीमारी लक्षणों के साथ दो से सात दिनों तक चलती है। बहुत से लोगों में लक्षण नहीं दिखते या फिर बहुत हल्के लक्षण दिखते हैं। इसके सबसे आम लक्षणों में बुखार, दाने निकलना, सिर दर्द, जोड़ों में दर्द, आंखें लाल होना और मांसपेशियों में दर्द और बेचैनी होना है। अभी तक जीका वायरस के लिए कोई विशिष्ट इलाज या वैक्सीन नहीं है और जीका वैक्सीन पर अभी भी रिसर्च जारी है। संयुक्त राष्ट्र की स्वास्थ्य एजेंसी जीका के लक्षणों वाले लोगों को भरपूर आराम करने और तरल पदार्थ पीने की सलाह देती है। डब्ल्यू एच ओ का कहना है कि जीका के संक्रमण को मच्छरों के काटने से बचाकर ही रोका जा सकता है। गर्भवती महिलाओं, वयस्क लोगों और बच्चों में मच्छरों के काटने से बचाव के लिए विशेष ध्यान देना चाहिए। संभव हो तो मच्छरदानी का इस्तेमाल करें और मच्छर भगाने वाले उत्पादों का इस्तेमाल करें। इसके साथ साथ पूरी बाजू की शर्ट, फुल पैंट और जूते अवश्य पहनें। जीका के लक्षण बहुत हल्के होते हैं, ऐसे में संक्रमित व्यक्ति की मौत की आशंका बहुत कम होती है। इसमें कोविड नाइन्टीन जैसा खतरा नहीं है और सिर्फ गंभीर मामलों में ही अस्पताल में भर्ती होने की जरूरत पड़ती है।